सर्दियों का मौसम बदलते ही लोगों को सर्दी, खांसी और बुखार की समस्या होने लगती है। इस मौसम में वायरल फीवर होना भी आम बात है। सर्दियों के मौसम में लाइफ स्टाइल से लेकर खान पान तक का काफ़ी ध्यान रखना पड़ता है। अगर आपको सर्दी खांसी हो गई है तो आप कुछ प्राकृतिक उपायों से जल्द राहत पा सकते हैं। आइए जानते हैं। लेकिन video शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारा ये video पसंद आता है तो video को लाइक और चैनल को Subscribe जरूर करें। तो चलिए video को शुरू करते हैं। सर्दियों का मौसम चल रहा है। इस मौसम में आप जितना सावधान रहेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा है। जरा सी चूक होने पर आपको सर्दी लग सकती है। अगर आपको लगता है कि आपको तेज सिरदर्द, नाक बहना, खांसी या सिर में दर्द हो रहा है तो ये सर्दी के लक्षण हैं। अगर इसमें से कोई भी लक्षण दिखे तो तुरंत सावधान हो जाएं। कुछ घरेलू उपायों को अपनाकर आप इससे राहत पा सकते हैं। नंबर वन, शहद। शहद आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर होता है। इसमें बैक्टीरिया और वायरस को मारने की क्षमता होती है। गुनगुने पानी में एक या दो चम्मच शहद डालकर पूरी तरह मिला लें। इसके बाद इसका सेवन करें। इससे आपको काफ़ी राहत मिलेगी। इसे तीन से चार बार पीने से गले की खराश में काफ़ी आराम मिलेगा। इसमें आप एक चम्मच नींबू का रस भी मिला सकते हैं। नंबर टू, धनिया, जीरा, सौंफ और मेथी। धनिया, जीरा, सौंफ और मेथी को पीस लें। पानी में थोड़ी सी मिश्री डालकर उबाल लें। इस मिश्रण को उबले हुए पानी में मिलाकर आराम से पिएं। इससे सर्दी में काफ़ी फायदा मिलेगा। आवश्यकता अनुसार दूध भी डालकर आप इसका सेवन कर सकते हैं। इससे सर्दी तुरंत ठीक हो जाएगी। नंबर थ्री, अदरक, गुड़ और देसी घी। ठंड के मौसम में अदरक बहुत फायदेमंद होता है। जुकाम होने पर अदरक, गुड़ और देसी घी का इस्तेमाल करने से आपको काफ़ी फायदा होगा। अदरक को पीसकर देसी घी और गुड़ में मिलाकर आप इसका सेवन करें। ध्यान रहे कि तीनों की मात्रा लगभग बराबर होनी चाहिए। तीनों का मिश्रण बना लें और रोजाना सुबह खाली पेट इसका सेवन करें। इससे आपकी सर्दी दूर हो जाएगी और आपको बहुत आराम मिलेगा। नंबर फोर, हल्दी वाले दूध का सेवन। सर्दी या जुकाम होने पर हल्दी वाले दूध का सेवन करना आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। हल्दी में बैक्टीरिया और वायरस मारने की जबरदस्त क्षमता होती है। दूध को गर्म करें और उसमें एक चम्मच हल्दी डालें। इसके बाद आप इसका सेवन करें। इसके सेवन से आपको काफी आराम मिलेगा। नंबर फाइव, गर्म पानी की भाप लें। पानी गर्म करें और इसे एक बड़े बर्तन में डालें। इसके बाद सिर को पूरी तरह तौलिया और कपड़े से इस तरह ढक लें कि भाप नाक के अंदर चली जाए। इस प्रक्रिया को आप पाँच से दस मिनट तक कर सकते हैं। ऐसा करने से आपको सर्दी में काफी फायदा मिलेगा। अगर आपको किसी भी तरह की बीमारी है और इनमें से किसी भी चीज से एलर्जी है तो आप इन उपायों को अपनाने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह जरूर लें। ऐसी स्थिति में चिकित्सकीय परामर्श अनिवार्य होती है। तो दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे घरेलू उपाय जिन्हें अपनाकर आप सर्दी, खांसी और बुखार की समस्या से राहत पा सकते हैं। तो ये घरेलू उपाय आपको कैसे लगे नीचे comment करके हमें जरूर बताना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग video के लिए हमारे चैनल को Subscribe जरूर करें। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगले video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।